हालो फ्रेंट्स वेलकम टू मैं चैनल कैसे आप सब आई हो आप सब ठीक होंगे जैसे कि आपने टाइटल रिड कर लिया है आज मैं आप सब के लिए लेकर आई हूं लाजपतनगर मार्किट का कुर्ती कलेक्शन यह कुर्ती कलेक्शन अंडर 500 रुपीज है गाइस यह इसमें कुर्ती टू हेंड़ से लेकर 500 तक हैं तो फ्रेंट्स मैं दिखा लेती हूं आपको अपनी कुर्ति कलेक्शन तो गाइस यह कर लेते हैं मेरी यह हैं कि यह ग्रीन कलर बढेंक इसको हम यह कलर है इसमें मैं ने लेके आई थी यह कुर्ती इस तरह के चोटी-चोटी यैलो कलर के बटन लगे हुए है और यह थ्रेड़ वक है इसमें इस तरह से बीच में डिजाइन भी दिया हुआ है देखिये इस तरह से और इसके जो स्लीव है वो प्लेन है इसमें जो बॉर्डर बना हुआ है यह इसके कंट्रांस पर लगावा है गाईज देखिए मैं इधर एक वीडियो इसका मैं वीडियो लगा दूंगी उससे आपको इसका ट्राइलोन पता चल जाएगा मैंने इसका ट्राइलोन सब कुर्टिय का ट्राइलोन बनाया है वो आपको इस साइड में मिल जाएगा तो देखिए फ्रेंड्स और यह कुर्ती है 250 रुपीज की कुर्ती है गाईज और इसका जो कपड़ा है वो रियोन है तो मैं हमेशा कुर्ती लेती हूं तो एक साइज मेरा यह जो है लार्ज साइज है गाईज देखिए और इसका मैंने अभी अल्ट्रा भी नहीं कराया है मैं इसको अल्ट्रा कराना बागी है तो आते हैं नेक्स्ट कुर्ती पर गाईज नेक्स्ट कुर्ती है मेरी ये ये स्लीवलेस कुर्ती है गाईज देखिए इसमें स्लीवलेस आई है वो मैंने निकाल दी है अगर आपको स्लीवलेस पसंद नहीं है तो आप इसकी स्लीव लगा सकते हैं और इसमें ये बनाया हुआ है इस तरह से पिंक कलर के और गॉल्डन कलर के फ्लावर्स में रेशम की कड़ाई से यह बहुत अच्छा है गाईज और देखिए नीचे इसमें इस तरह से पिंजरा टाइप कुछ बनाया हुआ है इसका जो लुक बहुत अच्छा आता है अभी में इसमें साइड में लग जाएगा ट्राइओन तो आप देखिएगा इसमें साइज यह वी बहुत सुंदर कुड़ती है और यह कुरिती है मेरी 300 रूपीज में यह कूरती है और इसको कपड़ा है इसका क्लोथ है वह प्योर कोटन है गाईज और इसे पहनके बिलकूल भी कर्मी नहीं लगती है तो गईज यह भी कूरती बहुत अच्छी है और एक कुर्ती है गाइज यह मेरी यह ग्रीन कलर की कुर्ती है यह फ्रॉक टाइप है गाइज और जैसे नवरात्रे आ रहे हैं उसके लिए तो यह बहुत बैस्ट है गर्बा बगर में आप अगर इसे कैरी करेंगे तो बहुत अच्छा लूक आने वाला है देखिए इस तरह है गाइज इसमें और इस तरह के रैड इसमें बॉर्डर नीचे दिया गया है और इस तरह के इसमें वुड के इसमें बटन दिये हैं गाइज मला ओपन नहीं है यह बस फैंसी लुक के लिए इसमें इधर वुड के बटन दिये गए हैं देखिए और इस तरह से इसमें डोर बहुत सुन्दर था तो इसलिए मैंने इसको पर्चेस किया है और यह जो कुड़ती थी मेरी यह कुड़ती थी मेरी 400 रुपीज की उन्हों ने मुझे 500 रुपीज बोली थी लेकिन एफ फॉर हंड़र्ड में बोला तो उन्होंने दे दी भाया ने तो देख लेते हैं नेक्स् होती है देखिए इस तरह से इस तरह से इसमें एक जैकेट है जैकेट अलग भी हो जाती है आप सिंगल यह पीस पहनना चाहते हैं तो सिंगल भी पहन सकते हैं नहीं तो इसमें दोरी दी गई है और इसका जो लुक है इस पहन के बहुत सुंदर आता है और इसकी बाजू में यह इधर इसी कपड़ी की पट्टी है और फ्लोर पर भी इसी तरह का इसमें बोर्डर लगाया गया है और इसकी फिटिंग मुझे बहुत अच्छी आई है और इसके प्राइज मुझे थोड़ा स हाई लगे था उन्होंने 450 बोला था मुझे लेकिन मैं फिर भी इसको 300 में लेके आई ती गाइस इसमें इस तरह की डोरी दी गई है और इस डोरी में भी इस तरह से इसका टैक्सल बनाया गया है इसमें तो गाइस यह भी बहुत अच्छी कुर्दी है और यह भी प्यॉर है देखिए इसका जो लुक है न वह खाली कुर्दी अगर हम पहनते हैं तो खादी लुक आता है गाइस देखिए यह खादी लुक टाइप में आती है जो इसके भी पॉलिटी बहुत अच्छी है मैंने जितने भी कुर्दी इलाजपतनगर से खरीदी है गाइस तो मुझे नहीं लगा कि मेरे पैसे वेस्ट गए है इनका मुझे मैंने एक गवार वोश भी कर लिया है गाइस लेकिन मुझे इन में कोई कमी नजर नहीं आई है तो मैं अभी मैं पार्टी वे कपड़े सोरी पार्टी वे ड्रेस भी लेका आई थी गाइस मैं लाचपतनगर से जैसे कि अफेस्टिवल आने वाले हैं तो आपके लिए बहुत हैल्फूर रहेगी तो आप नेक्स्ट वीडियो ज़रूर देखीजेगा जो लास्ट कुरती है गाइस मेरी वह है इस तरह की यह फ्रोल है और इसमें इस तरह के देखिए इस तरह का पोत का वाइट काम हुआ इसमें बहुत अच्छा लुक देता है और इस तरह से इसका पूरा नेक है गाइज वह देखिए इस तरह से इसका पूरा जो नेक है वह इस तरह से पोत से पूरा नेक भरा हुआ है देखिए जैसे आब इसको यहां पहनते हैं तो बहुत ही अच्छा लुक आता है देखिए इस तरह से है देखिए इसका लुक देखिए कितना अच्छा लुक आता है और यही एक बड़ा पैच इसमें पोट का इस तरह से इसमें लगा हुआ है देखिए अपने और इसकी जो बाजू है एलग से आई थी मैंने इस पें जॉइंट कि jouri की है क्योंकि Na मुझे इसका जो flowery इसका जो प्रिंट है वह बहुत पसंद आруго था इसलिए मैंने इस यसलिफ लेस था लेकिन इसमें बाजू आई थी तो देखिए इस तरह से साइड में एक साइड है गाई जी एक साइड में नहीं है इस तरह से इसका वो पूरा दिया हुआ है यह एरलाइन टाइप है पैन के बहुत सुन्द लगता है गाई और इसमें इस तरह के बटन भी दिए गए है तो देखिए गाइज आपने इसके ट्राइओन देखी लिए हैं मैंने साथ साथ आपको दिखाए हैं तो फ्रेंड्स कैसी लगी आपको यह वीडियो आई होप आपके लिए हैल्फुल रहेगी आप लाजपंदगर जाएं तो वहां पर जो कॉलक्शन वह बहुत अच्छा-च पीस के अंडर दिखाए हैं अभी मैं आपको पाटीवे ड्रेस दिखाऊंगी गाउन भी होंगे उसमें और पाटीवे कुर्ती भी होंगी जो आपको मैं उसी वीडियो में बताऊंगी कि मुझे कितने की पड़ी है तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक